नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फिर से portfolio review टाइम। तो आज का portfolio है थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड का वर्थ ऑफ investment हो चुका है। जनवरी इस साल वाई टी डी से लिया हूँ मैं डेटा, जनवरी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से। तो टोटल जाके ऊपर ऊपर नीचे जाते जाते थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड हुआ है। इक्विटी में है नाइन्टी थ्री परसेंट, डेट में है थ्री पॉइंट फाइव टू परसेंट और अदर्स मान लीजिए R E I T, treasury bills, ये, ये सब मिला के टू पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। तो नीचे चलते हैं portfolio की तरफ। यहाँ पे देख सकते हैं portfolio है one two three four five six seven, seven funds हैं इनके portfolio में। पहला फंड है Aditya Birla PSU equity, इसमें sip नहीं चल रहा है। ये बेसिकली portfolio है लमसम प्लस sip दोनों मिला के portfolio है। ABSL PSU का है, कोई sip नहीं है, लमसम है तीस हज़ार रुपये, तो टोटल बन गया अमाउंट तीस हज़ार। एक्सिस स्मॉल कैप दो हज़ार का sip चल रहा है और पचास हज़ार का लमसम किया हुआ था, sixty two thousand total value. H D F C mid cap दो हज़ार पच्चीस हज़ार, टोटल वैल्यू सैंतीस हज़ार। motilal oswal mid cap दो हज़ार बीस हज़ार बत्तीस हज़ार। nippon india small cap साढ़े तीन हज़ार, यहाँ पे लमसम नहीं है। parag parikh flexi cap दो हज़ार बीस हज़ार, टोटल वैल्यू है बत्तीस हज़ार। quant स्मॉल कैप है चार हज़ार सत्रह, सबसे ज़्यादा पैसा क्वांट में लगा हुआ है नाइन्टी फोर थाउजेंड। तो टोटल इनका sip का वैल्यू है फिफ्टीन पॉइंट फाइव थाउजेंड हर महीना और टोटल लमसम किया हुआ है अभी तक टू पॉइंट वन फाइव लैक्स। तो इनके पास स्मॉल कैप है one two three, three small cap साढ़े पंद्रह हज़ार के लिए बहुत ही ज़्यादा है। और मिड कैप भी है दो, H D F C mid cap, motilal Oswal साढ़े पंद्रह हज़ार के लिए एक मिड कैप सही है। parag parikh फ्लेक्सी, एक फ्लेक्सी हो गया, एक सेक्टरल फंड हो गया, ठीक है। तो अभी एलोकेशन का बात करें ten percent, nineteen, eleven, ten, six, क्योंकि निप्पॉन का sip चल रहा है, यहाँ पे लमसम दिया हुआ है नहीं है, इसलिए कम दिख रहा है, तो आहिस्ता आहिस्ता ये रिकवर हो जाएगा सिक्स। parag parikh यहाँ पर लमसम भी किया हुआ है और sip भी काफ़ी कम अमाउंट है। बेसिकली हम लोग फ्लेक्सी कैप रखते हैं, एक अच्छा अच्छा चंक रखते हैं अपने portfolio में ताकि portfolio का स्टेबिलिटी हो पाए। अगर अल्ट्रा एग्रेसिव investor हो तो वो लोग तो लेते ही नहीं है, वो छोड़ दीजिए। जो, जो भी बैलेंस्ड एक investing करते हैं तो parag parikh या फिर जो भी है फ्ले-, फ्लेक्सी कैप एक अच्छा अमाउंट रख, रखना चाहिए एक फ्लेक्सी कैप में, तो वो मिसिंग है यहाँ पर। चार, साढ़े, साढ़े सात और दो, सो साढ़े नौ हज़ार स्मॉल कैप पे आ गया, बस दो हज़ार है फ्लेक्सी कैप में, इसलिए इतना कम दिख रहा है, तो इसको थोड़ा सुधार करने का ज़रूरत है। और quant स्मॉल कैप में सबसे हाईएस्ट है थर्टी वन परसेंट। तो टोटल इनका three lakh eight thousand invested है अभी तक, तो इनका, इनका टोटल बन चुका है three lakh seventy thousand, sixty two thousand का टोटल प्रॉफिट चल रहा है, फिफ्टी सेवन परसेंट का एक्सआईआर दिख रहा है जनवरी स्टार्टिंग करते हुए। परफॉर्मेंस थोड़ा देख लेता है, यहाँ पे fifty seven point two percent return आ रहा है, इन्फ्लेशन एडजस्ट करके fifty two point three. Actual amount है सिक्सटी टू थाउजेंड जो रिटर्न्स आया है और इन्फ्लेशन एडजस्ट करके आया, आया होगा fifty six thousand. Absolute returns twenty percent, तो ट्वेंटी परसेंट ऑलरेडी आ चुका है एब्सोल्यूट रिटर्न्स, और ये तो fifty seven point two same, same ही है एक्स I R R.
नीचे चलते हैं परफॉर्मेंस ग्राफ की तरफ। फर्स्ट ऑफ जनवरी से लिया, एट्थ ऑफ जनवरी दिखा रहा है, यहाँ ये वाला फर्स्ट ऑफ जैन होगा, ठीक है। फर्स्ट ऑफ जैन से amount invested three lakh eight thousand, worth of investment हो चुका है थ्री लाख सेवेंटी, और यहीं पर अगर बेंच मार्क पे लगा था तो three lakh twenty eight thousand increase होता, तो ट्वेंटी थाउजेंड का प्रॉफिट होता अगर बेंच मार्क पे लगा था ये। नीचे चलता है कौन कौन सा फंड, इंडिविजुअल फंड कितना रिटर्न्स दिया हुआ है, तो एट थाउजेंड सबसे ज़्यादा परसेंटेज रिटर्न्स अभी तो एब्सोल्यूट रिटर्न सबसे ज़्यादा परसेंटेज दिया हुआ है twenty eight Aditya Birla PSU equity, उसके बाद है twenty seven motilal oswal mid cap, और उसके बाद ट्वेंटी थ्री है क्वांट स्मॉल कैप। बाकी सब वन वन डिजिट पे है, मतलब ट्वेंटी के नीचे है बेसिकली। और परसेंटेज के हिसाब से बात करूँ एट्टी थ्री सबसे ज़्यादा मोतीलाल ओसवाल दिया है, और उसके बाद सेवेंटी दिया है इसने nippon India स्मॉल कैप ने। तो नीचे चलते हैं, नंबर ऑफ फंड्स है सात, जो कि थोड़ा ज़्यादा है टूल के हिसाब से। तो आगे बढ़ने से पहले गाइस वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। और मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, ये जो भी मैं वीडियो में बात कर रहा हूँ, जो भी आपको एडवाइस दे रहा हूँ, ये फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, ये बस आपके एडुकेशन पर्पज़ के लिए। कुछ भी चेंज करना हो अपने पोर्टफोलियो में तो खुद से रिसर्च करके अपने डिस्क्रिप्शन पे चेंज कीजिए। और वीडियो पसंद आया तो गाइस लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो भी नया चैनल में बता दूं कि मैं एवरीडे एक व्यूअर का पोर्टफोलियो रिव्यू करता हूं डिटेल्ड में, ऐसे ही जैसे आप देख पा रहे हैं, तो आप लोग भी चाहते हैं आपका पोर्टफोलियो रिव्यू करूं तो कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो। टाइम होराइजन को मेंशन करना मत भूलिए और रिस्क एपेटाइट को मेंशन करना मत भूलिए। और जब भी डाल रहे हैं एटलीस्ट एक डेढ़ हफ्ता टाइम लग जाएगा आपको पोर्टफोलियो रिव्यू में, क्योंकि काफ़ी सारे ऑलरेडी पेंडिंग है। तो नीचे चलते हैं, अभी नेक्स्ट पोर्टफोलियो का हेल्थ थोड़ा देख लेते हैं। कैपिटलाइजेशन में जायंट और लार्ज कैप मिला के twenty three, forty, thirty three, thirty seven, तो पॉइंट मिला के थर्टी एट परसेंट है लार्ज कैप में। मिड कैप में अपना फोर्टी परसेंट है जो कि ठीक ठाक है। स्मॉल कैप में ट्वेंटी टू परसेंट है जो कि ठीक ठाक है। ग्रोथ स्टाइल में चल रहा है इनका पोर्टफोलियो लार्ज कैप में। नीचे चलते हैं, फाइनेंशियल टॉप सेक्टर है, ट्वेंटी परसेंट से कम होना चाहिए था लेकिन ट्वेंटी फाइव परसेंट है, तो थोड़ा मेरे ख्याल से थोड़ा ज़्यादा हो गया ये। इंडस्ट्रियल्स फिफ्टीन, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी ग्यारह, फर्स्ट और तीसरे का डिफरेंस लेस देन टेन होना चाहिए, इसमें है थर्टीन परसेंट, तो जो कि इसमें भी थोड़ा ज़्यादा है। टेक्नोलॉजी चौथे नंबर पे आ रहा है, technology is not doing very well, eleven percent. Material से ग्यारह परसेंट, एनर्जी यूटिलिटी से दस percent, one two three four five six, छठे पे आते आते टेन परसेंट मेंटेन हो रहा है, दैट इज़ गुड. नीचे चलते हैं, कौन कौन सा कंपनीज है, रिलायंस, जियो, एच डी एफ सी, तीनों जायंट आ गए डायरेक्टली। तो परसेंटेज ऑफ होल्डिंग देखिए three point one, three point three, three point one two, तो सबसे ज़्यादा नाइन टेन, टेन परसेंट तो इन्हीं इन तीनों में, इन तीनों फंड्स में, इन तीनों कंपनीज में ही है। उसके बाद ही देखिए मिड कैप आ गया, जो कि बेहतरीन चीज़ है कि इतने जल्दी टॉप फाइव में दो मिड कैप कंपनीज है। जितना मिड कैप और स्मॉल कैप जल्दी आएगा आपके पोर्टफोलियो में एलोकेशन के वाइज, तो उतना ज़्यादा ग्रोथ का परसेंटेज रहेगा आपके पोर्टफोलियो में, ग्रोथ ज़्यादा होगा। तो परसिस्ट सिस्टम्स और I R B, I R B लगातार नीचे जा रहा है बहुत दिन से, लेकिन ये कंपनी अच्छा है। पावर ग्रिड है, State Bank, Coal India, Vodafone Idea, सब जायंट और लार्ज कैप्स है। यहाँ पर नीचे चलते हैं और अच्छा यहाँ पर भी देखिए काफ़ी सारे मिड कैप कंपनीज भी है और भी Balkrishna Bikaji foods, Aegis logistics, RBL bank. तो मिड कैप का काफ़ी एक्सपोजर है, ग्रोथ का काफ़ी चांसेस है। नीचे चलता है, अगर आप कुछ भी चेंज कीजिए अपने पोर्टफोलियो में तो इन दोनों फंड में, इन दोनों जो एलोकेशन है इसमें पैसा नहीं लगेगा। ABSL जो ऑलरेडी लगाए हुए हैं आप, इसमें तो कुछ भी पैसा नहीं लगेगा। मिड कैप motilal oswal का मिड कैप का थर्टी थ्री थाउजेंड पे पैसा कुछ एग्जिट लोड नहीं लगेगा, बाकी पे सिक्स थाउजेंड पे ऊपर लग लग जाएगा। और बाकी सब में जो जो है सा, सारे सारे ही एग्जिट लोड के शिकार है, ऑलरेडी एग्जिट लोड लग जाएंगे। निपॉन निपॉन का भी ट्वेल्व थाउजेंड पे कुछ एग्जिट लोड नहीं लगेगा। नीचे चलते हैं, जियोग्राफिकल डाइवर्सिटी के मामले में देखते हैं 1.4% लगा हुआ है यूएसए में due to Parag Parikh flexi cap fund, बाकी 98% पैसा इंडिया में लगा हुआ है, that is very good. तो ये आ रहा है पोर्टफोलियो राहुल सिंह जी से, ये बोल रहा है वही काफ़ी कॉम्प्लेक्स है इनका पोर्टफोलियो, तो मैं मुझे टूल में डालने के लिए बहुत टाइम लग गया है। तो आपका पोर्टफोलियो देखते हैं कि क्या क्या सुधार कर सकते हैं। पहले तो है सात फंड्स, आपका साढ़े पंद्रह हज़ार का SIP चल रहा है, साढ़े पंद्रह हज़ार का SIP में सात फंड्स is too much. तो मैं बोलूँगा एक सेक्टोरल ठीक है, ABSL PSU is good, but ये hold it for long term, long term के लिए होल्ड कीजिए इसको। अभी बात करते हैं स्मॉल कैप, तीन स्मॉल कैप साढ़े पंद्रह में, quant small cap, Nippon small cap और एक्सिस स्मॉल कैप। तो कितना कितना पैसा डाले देखिए, साढ़े सात, थ्री पॉइंट फाइव और फोर, सेवन पॉइंट फाइव हो गया, और यहाँ पे टू, नाइन पॉइंट फाइव, मतलब पंद्रह साढ़े पंद्रह में nine point five, nine point five thousand आप स्मॉल कैप में डाल रहे हैं, तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट है। तो एक्सिस को डायरेक्टली एक्सिस को निकाल सकते हैं आप यहाँ से, एक्सिस परफॉर्मेंस अच्छा अच्छा भी नहीं, नहीं, नहीं कर रहा है, ठीक है। निपॉन और क्वांट को पकड़े रही है जो कि ठीक है, दो स्मॉल कैप। उसके बाद है दो मिड कैप लेने का आपको ज़रूरत नहीं है कुछ कुछ भी, आप कितना डाल रहे हैं, दो हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, तो एक ही मिड कैप मेंटेन कीजिए क्योंकि आपका अमाउंट काफ़ी कम है, SIP अमाउंट क्योंकि कम है, दो मिड कैप से आप, दो मिड कैप का आपका ज़रूरत नहीं, एक ही मिड कैप आपका काम, काम बन जाएगा। और parag parikh फ्लेक्सी का आप होल्ड कीजिए, तो आपका हो गया एक फ्लेक्सी, एक मिड, दो स्मॉल, ठीक है, एक सेक्टोरल, इसी में आपका काम बन जाएगा। एक, दो, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव फंड्स, तो सात फंड्स रखने का आपका कोई फ़ायदा नहीं है। जो भी आप निकालेंगे यहाँ से पैसा एक्सिस से, ठीक है, एक्सिस में जो भी निकालेंगे यहाँ से जो 2000 है, थोड़ा सा एलोकेशन बढ़ाइए अपना फ्लेक्सी कैप पे। फ्लेक्सी कैप का देखिए ओनली 9.74% है, यहाँ पे थोड़ा एलोकेशन बढ़ाइए अपना, ठीक है, 9.7 फ्लेक्सी कैप पे थोड़ा एलोकेशन बढ़ाइए। और ABSL का जो जो सेक्टोरल फंड है आप ओनली लमसम किया है। अगर आप चाहते हैं SIP करना यहाँ पर, तो जो मिड कैप का मैं बोला मिड कैप को हटाने के लिए, वहाँ से एक मिड कैप निकाल के आप ABSL में SIP स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो, नहीं चाहते हैं तो लमसम ही रख रखे रहिए। तो अभी देख लेते हैं कौन आपका पैसा कितना बनेगा। टोटल है फिफ्टीन पॉइंट फाइव थाउजेंड, ठीक है, यहाँ पे बड़ा करता है फिफ्टीन पॉइंट फाइव थाउजेंड। इसको हम लोग आराम से एटीन परसेंट पकड़ सकते हैं, आपका जैसा पोर्टफोलियो है। आप टाइम मेंशन नहीं किए इसलिए मैं फिफ्टीन ईयर्स पकड़ रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे देखते हैं ट्वेंटी एट लाख आपका इन्वेस्टेड था, वन करोड़ फोर्टी टू लाख आपका पंद्रह साल में बन, बन सकता है आराम से। यहीं पर, यहीं पर मैं देखता हूँ कि लमसम अमाउंट भी देखता है टू पॉइंट वन फाइव लाख। मान, मैं मान लेता हूँ इसके ऊपर आप कोई भी लमसम नहीं करें क्योंकि आप बताए नहीं है। तो लमसम कैलकुलेटर में चलते हैं पहले। Two lakh fifteen zero zero zero, two lakh fifteen thousand, eighteen percent same, पंद्रह साल, दो लाख पंद्रह इन्वेस्टेड था, पच्चीस लाख आपका हो चुका है। तो पच्चीस छब्बीस लाख कंसिडर कर सकते। तो वन लाख फोर्टी टू यहाँ पे कितना था, वन पॉइंट फोर टू करोड़ था, वन पॉइंट फोर टू और ट्वेंटी फाइव, तो सेवन और सिक्स, वन पॉइंट सिक्स सेवन, मतलब एक करोड़ सत्तर लाख रुपए आपका कॉर्पस बन सकता है टोटल। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, राहुल, राहुल सिंह जी और बाकी लोग जो भी नए हैं बता दूं कि एवरी डे अपना एक, एक व्यूअर का पोर्टफोलियो रिव्यू करता हूं। आप लोग भी अगर चाहते हैं कि मैं अपना आपका पोर्टफोलियो रिव्यू करूं तो कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। और जाने से पहले सब्सक्राइब करना मत भूलिए और लाइक भी कर दीजिए वीडियो को। Thank you so much for watching, have a very good day.